मैं हूं रेखा पाल और आप देख रहे हैं Vibrant Live News. Corona virus की रोकथाम के लिए चीन अपने ही देश के लोगों पर भयानक अत्याचार कर रहा है और चीन से आने वाला ये वीडियो भी भयानक है। चीन ने कोरोना नियंत्रण के लिए zero Covid policy को अपनाया है। Social media पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। ये वीडियो शांक्सी प्रांत के शियान शहर का है। यहाँ पर लोगों को Quarantine सेंटर के नाम पर लोहे के बक्सों में बंद करके रखा जा रहा है। इंटरनेशनल मीडिया के इस खुलासे ने दुनिया को सकते में डाल दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना संक्रमित मरीजों के चीन के शियान, आन्यांग और युझोई प्रांतों में लोहे के बक्से में बंद करके रखा जा रहा है और इसके साथ ही कोरोना संक्रमित मरीजों के संपर्क में आए हुए लोगों को भी अलग-अलग बक्सों में बंद कर दिया गया है ताकि वो और लोगों को संक्रमित नहीं कर सकें। शियान समेत कुछ और शहरों में कुल मिलाकर कम से कम दो करोड़ से ज्यादा लोगों को कैद करके रखा गया है। शियान शहर में एक करोड़ तीस लाख लोग Quarantine के नाम पर अपने घरों में कैद हैं और उन्हें किसी भी हालत में अपने घर से बाहर निकलने की इजाजत नहीं है। वहीं सैकड़ों लोगों को लकड़ी के बक्सों में बंद कर दिया गया है। चीन अगले महीने बीजिंग में होने वाले विंटर ओलंपिक की तैयारी कर रहा है। इस वजह से आम लोगों पर और ज्यादा सख्ती बरती जा रही है। कई जगहों से पर लोगों के पास खाने का सामान खत्म हो गया है, जिसके बाद वो Social Media के जरिए मदद की गुहार लगा रहे हैं। तो ये थी चीन से एक वायरल रिपोर्ट। ऐसी ही खबरें देखने के लिए देखते रहिए Vibrant Live News, निर्भय सत्य, जनता की आवाज।